नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। हम बात करने वाले हैं जो सभी gds BPM के पास एक पंद्रह दिन की ट्रेनिंग का लेटर आया है उसके बारे में। इस वीडियो में हम इस बारे में डिटेल में बात करेंगे। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अगर ऐसे और भी वीडियोस देखना चाहते हो हमारे चैनल gds खबर को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही साथ बेल वाला आइकन को दबा करके ऑल वाला ऑप्शन भी जरूर सेलेक्ट कर लें ताकि आपको हमारे द्वारा बनाए गए ऐसे जितने भी वीडियोस होते हैं उनकी जो भी जानकारी वो सबसे पहले मिले। तो आप सभी को पता है कि जब से gds जो रिक्रूटमेंट है वो शुरू हुई तब से लेकर के हमने हमारे चैनल पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन बताई है, चाहे वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वन से रिलेटेड हो, चाहे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन टू से रिलेटेड हो, जहां पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वन में हमारे मार्क्स देखे जो है वो क्रॉस चेक किए गए थे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन टू में हमारे बाकी डॉक्यूमेंट्स देखे गए थे, उसके बाद हमें अटेस्टेशन फॉर्म्स दिए गए थे, उसके बाद हमारा मेडिकल जो था वो सबमिट हुआ था, उसके बाद हमारी ट्रेनिंग हुई थी, फिर हमारी ज्वाइनिंग हुई थी, पुलिस वेरिफिकेशन हुआ था। इससे रिलेटेड सारी जो जानकारियाँ हैं वो हमने समय समय पर आपको बताई है और हमारा मकसद यही रहा है कि इस रिक्रूटमेंट प्रोसेस में और भी जो भी अपडेट्स आए वो आपको समय से बताई जाए। अब यहाँ पर एक और लेटर जो सेलेक्टेड BPM है जिनकी ज्वाइनिंग हो चुकी है उन सभी के पास आया है, जिसमें लिखा हुआ है कि इन सभी को पंद्रह दिन की जो ट्रेनिंग है वो करनी है। देखिए, सबसे पहले जो ट्रेनिंग हुई थी वो केवल तीन ही दिन की ट्रेनिंग हुई थी और उस दौरान सभी असमंजस में थे कि क्या केवल तीन ही दिन की ट्रेनिंग होगी या आगे और भी ट्रेनिंग होगी, क्योंकि एक बीओ का काम जो ब्रांच ऑफिस होता है उसका काम सीखने के लिए आपको कम से कम थोड़ी ज़्यादा दिन की ट्रेनिंग दी जानी चाहिए थी। लेकिन चूंकि इस बार का सारा काम बहुत ही तेज़ी से हो रहा था तो उस हिसाब से सभी को लगा कि केवल तीन ही दिन की ट्रेनिंग होगी, लेकिन वो जो कन्फ्यूजन की स्थिति है वो अब क्लियर कर दी गई है और यहाँ पर जो ट्रेनिंग है वो अब बढ़ा करके पंद्रह दिन की हो गई है। तो जो भी सेलेक्टेड BPM है उनको अब पंद्रह दिन की जो ट्रेनिंग है वो लेनी होगी और उस ट्रेनिंग के रिगार्डिंग यहाँ पर लेटर आप देख सकते हो जिसमें लिखा हुआ है कि as per the instructions content in DG post New Delhi letter number dated और उसके बाद लिखा है वाइड लेटर नंबर सब जो है उसके रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन दी रखी है। The chief post master general Rajasthan circle Jaipur and vide letter number dated the following G D S S are hereby order to undergo fifteen days training at the office noted below as per prescribed schedule. तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो BPM है उनके नाम है, इसमें मेरा भी नाम है, दसवें नंबर पर आप देख सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर लिखा हुआ है W T C Chittorgarh head office और कब से कब तक ट्रेनिंग होने वाली है, तो ट्रेनिंग बेसिकली पंद्रह दिन की रहने वाली है, उसमें अगर हॉलीडेज आ गई तो उनके अलावा ही पंद्रह दिन की की जाएगी। तो यहाँ पर छब्बीस से लेकर दस तक ट्रेनिंग है और जो ट्रेनिंग देने वाले हमारे सर है उनके बारे में भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि ये जो लेटर है ये सभी जो सेलेक्टेड BPM है जो अभी ज्वाइंड है, जिन्होंने की ज्वाइनिंग हो चुकी है, तो उनको ट्रेनिंग दी जा रही है। अब बात यह है कि साथ में कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाए, तो देखिए इस लेटर में इस बारे में कोई भी बात जो है वो क्लियरली मेंशन नहीं है। तो मेरे हिसाब से जो I R C T C device सभी BPM के पास है उसको लेकर के जाना चाहिए, ताकि वहाँ पर अगर उससे रिलेटेड कुछ बताया जाए तो वो ईजिली परफॉर्म किया जा सके। ये थी इस लेटर के रिगार्डिंग सारी जानकारी। अगर और भी कोई अपडेट आएगी तो हम आपको बताएंगे। आपको ये जो जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताना है। और भी वीडियोस अगर आप देखना चाहते हो हमारे चैनल gds खबरों को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलेंगे आपसे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।